बात करने वाले GSY vs Belgium के बीच में होने वाले आज के चौथे ECC T10 match के बारे में। हर एक वीडियो का आपको इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। आज के दिन में भी मैं आपको पांचों T10 match cover करने वाला हूँ वीडियो के साथ। कल के दिन में भी मैंने आपको पांचों T10 match की वीडियोस भी दिया हुआ था। बस आपको एक ही काम करना है कि वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखना है। आपको सारे प्लेयर्स का सारा एनालिसिस मालूम चल जाएगा, कौन किस नंबर पे बल्लेबाजी खिलाएगा, कौन कितने और बॉल करके देने वाला है। इस मैच का आपको pitch report क्या होने वाला है, प्लेइंग इलेवन क्या होगा, प्लेयर्स बदल क्या होगा, कौन सी टीम है मैच जीत सकती है, सभी चीजों के ऊपर वन बाय वन बात करेंगे। बस आपको एक ही चीज का ध्यान देना है, ये जो भी मैं आपको वीडियो में एक टीम बनाऊंगा ये एक हमारे एनालिसिस बेस की टीम होगी। फाइनल टीम जो भी होगी वो मैं आखिरी के पांच मिनट में स्क्रीनशॉट के जरिए अपने Telegram Channel को आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा। हमारे चैनल का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स में पिन किया हुआ लिंक मिल जाएगा, जहां पे ज्वाइन होना आपके लिए जरूरी भी है, आसान भी, एकदम फ्री भी रहने वाला है। आगे आने वाला कोई भी मैच दस ओवर का हो, बीस ओवर का हो, पचास ओवर का हो, जिसमें भी मैं अपने पैसे लगाऊंगा उसकी फाइनल टीम अपने चैनल को आपको फ्री में भेज दूंगा, तो ज्वाइन होना बिल्कुल ही मत भूलना। हमारे Telegram Channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स में पिन किया हुआ मिल जाएगा। सबसे पहले इस जो मैच है, मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं ये जो मैच होने वाला है GSY की टीम को जीतने के चांस ज्यादा है, तो GSY के प्लेयर्स को हम पूरा फोकस करके टीम बनाने की कोशिश करने वाले हैं। बेल्जियम की टीम ने आखिरी वाला मैच जो बुल्गारिया के खिलाफ खेला हुआ है, वहां पर बुल्गारिया की टीम को बहुत बुरी तरीके से हरा करके आ रही है, एक सौ उनसठ रन बना करके आ रही है, यानी कि बल्लेबाजी में वापस से फॉर्म में बेल्जियम के प्लेयर आ चुके हैं। वही GSY की टीम बहुत बुरी तरीके से अपना मैच हार करके आई हुई है। आखिरी मैच जो इन्होंने जर्सी के खिलाफ खेला हुआ है, सिर्फ चार ओवर में सामने जर्सी की टीम ने एक सौ एक रन बना करके इनको हरा दिया, यानी कि कहीं ना कहीं फिर भी मैं आपको कह रहा हूं GSY की टीम इस समय ज्यादा स्ट्रांग नजर आ रही है। उसका रीजन है उसका रीजन है यहाँ से बेल्जियम के पास कुछ अच्छे प्लेयर हैं, ऐसा जरूरी है। अहमद रजा फॉर्म में आ गया जो कि बेल्जियम की टीम ओर से कप्तानी कर रहा है, बल्लेबाजी में ओपनर आने वाला है, एज अ विकेट कीपर खेलेगा तो जरूरी प्लेयर रहेगा। चाहे बेल्जियम की टीम पहले बल्लेबाजी अगर कर रही है तो आप इसको कैप और वीसी भी बना सकते हो, लेकिन अगर बेल्जियम की टीम चेस कर रही है ना और अगर कहीं हार गई तो वहां पे अली रजा आपको फ्लॉप होते हुए नजर आ सकता है। आई दामा रेल को भी लेकर के चलेंगे जो कि बल्लेबाजी में ये भी ऐसा ओपनर ही आएगा। आखिरी वाले मैच में फ्लॉप हुआ, ये भी रीजन है कि GSY की टीम वो मैच हार गई। उससे पहले दोनों मैचेस में कमाल का परफॉर्म करके दिया हुआ है, बुल्गारिया के खिलाफ भी और क्रोएशिया के खिलाफ भी। एक बार फिर से मैं लेकर के चलने वाला हूं। ए यहाँ से बुसल बल्लेबाजी में नौवे नंबर करीब आएगा, किसी भी काम का प्लेयर नहीं है, बिल्कुल भी लेकर के नहीं चलूंगा। कई बार ये बल्लेबाजी में नंबर सिक्स पर भी आ जा रहा है, लेकिन लेकर के नहीं चलना, यही दोनों आपके लिए मेन रहेंगे बल्लेबाजी ऑप्शन में। उससे पहले ये जो मैच हो रहा है ना, ये कैरतामा के ओवल में हो रहा है। यहाँ पे काफी हाई स्कोरिंग गेम हो रहा है, कई बार यहाँ पे दो सौ रन भी बने हैं दस ओवर में, एक सौ अस्सी रन भी बने, एक सौ सत्तर रन भी बनाए गए हैं। पूरी तरीके से आर्टिफिशियल स्टेडियम का यूज नहीं किया गया, पूरा पूरा का पूरा जो है फ्लैट स्टेडियम को बनाया गया है।
यहाँ पे काफी हाई स्कोरिंग गेम हो रहा है, बल्लेबाजों के लिए कुछ भी मुश्किल यहाँ पे नजर नहीं आ रहा है। तो कहीं ना कहीं आपको ये चीज ध्यान देना है, जो भी टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है अगर उसने 140 रन बनाए ना तो भी वो टीम बिल्कुल भी सेफ नहीं है, यानी कि जीतने वाली टीम आसानी से यहाँ पे रन बनाएगी, चाहे सामने वाली टीम जब तक 180 रन ना बनाए ना उनकी जीत कहीं से भी पक्की नहीं है। शहरयार भट्ट जिसका रिकॉर्ड काफी अच्छा, आखिरी वाले मैच में बेल्जियम की बुल्गारिया के खिलाफ काफी अच्छे रन बनाया, उससे पहले वाले मैच में इसने बॉलिंग से भी दो ओवर पूरा किया हुआ है, यानी कि कई बार एक्सपेरिमेंट जब भी करेंगे इसको बॉल भी दिया जा सकता है, बल्लेबाजी में भी नंबर फोर पे आ जाएगा। वकास राजा अली का भी सेम वही है, जब भी एक्सपेरिमेंट किया जाएगा कल के दिन के पहले मैच में बल्लेबाजी में ओपनर आया, वहां पे रन भी बनाया, लेकिन बॉलिंग से एक ओवर भी नहीं मिला। कल के दिन के दूसरे मैच में बल्लेबाजी में ओपनर आया, बल्लेबाजी में फ्लॉप हो गया, बॉलिंग से ए-, एक ओवर किया जहां पे इसको एक विकेट भी मिल गया। आज के दिन के पहले मैच में बल्लेबाजी में फ्लॉप हुआ, बॉलिंग से एक भी ओवर मिला नहीं, यानी कि वही हुआ जो कि कल के दिन में पहले मैच में हुआ, एक भी ओवर नहीं मिला, लेकिन दूसरे वाले मैच में बॉल मिला हुआ है, तो हो सकता है कि इस मैच में बॉल करे, लेकर के चलना जरूरी है क्योंकि बल्लेबाजी में ओपनर आ रहा है, यहाँ पे काफी हाई स्कोरिंग गेम होगा, कभी भी आपको रन बना करके दे सकता है। उसके अलावा जोशुआ बटलर को लेकर के नहीं चलूंगा क्योंकि 10 ओवर का मैच है, जब तक इसकी बल्लेबाजी आएगी टीम या तो फिर हार चुकी होगी या फिर जीत चुकी होगी, या फिर इसको 3-4 बॉल खेलने का ही मौका मिलेगा। बल्लेबाजी में नंबर 5 पे आ रहा है और शुरू के जो 4 प्लेयर है ना वही आर पार वाला यहाँ पे गेम खेल रहे हैं। ये कई बार आपको 10-20 रन बना करके दे सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हो बुल्गारिया के खिलाफ इसको मौका ही नहीं मिला, इसकी बारी ही नहीं, इसका चांस ही नहीं आया और मैच पहले ही खत्म हो गया। ये कभी भी हो सकता है। तो शुरू के 4 प्लेयर के ऊपर ही आपको फोकस करना है। जोशुआ बटलर को ना लेकर के मैं बेन फिचेत को लेकर के चलूंगा। अगर, अगर GSY की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है ना तो बी फिचेत आपके लिए काफी अच्छा प्लेयर रहेगा। कल के मैच में काफी अच्छा परफॉर्म भी करके आया हुआ है, ऐसा नहीं है कि बेकार प्लेयर है, लेकर के चलने वाला ओपनर आएगा, तीन दिन का मैच रहने वाला है। उसके अलावा यहाँ से के चीमा ने आज आखिरी यानी कि आज के दूसरे तीसरे मैच में कमाल की बल्लेबाजी किया, 22 बॉल पे 65 रन बना करके दिया, वो भी बल्लेबाजी में नंबर 5 पे आकर के, बल्लेबाजी में नंबर 5 पे आकर के दोनों मैच में सही बल्लेबाजी किया हुआ है। लेकिन सामने काफी कमजोर टीम थी, यहां पर सामने इतनी भी कमजोर टीम नहीं है। मैं अभी के लिए इसको लेकर के नहीं चलूंगा क्योंकि हो सकता है कि बेल्जियम की टीम ओर से के चीमा की बल्लेबाजी ना आए क्योंकि पांचवें नंबर पे आ रहे हैं। हो सकता है कि बल्लेबाजी आ भी जाए तो फ्लॉप हो जाए, हो सकता है कि फ्लॉप भी ना हो बल्लेबाजी भी आ जाए, 3 ही 4 10 बॉल खेलने का मौका मिले। तो यही रीजन है कि अभी के लिए मैं लेकर के ना चल के हो नाइटिंगेल का भी सेम वही है, नंबर 6 पे आ रहे, लेने का कोई काम नहीं है। अगर आपको लेने का मन है आप यहाँ से के चीमा को ले सकते हो अपनी 2 से 3 टीमों में, क्योंकि दोनों मैच में अच्छी बल्लेबाजी करके दिया हुआ है।
यहाँ से ऑलराउंडिंग ऑप्शन है सबसे पहले एफ खालिद, जो कि बल्लेबाजी में भी नंबर तीन पे आ रहा है, बॉल से भी आपको दो ओवर पूरा कर रहा है, जरूरी प्लेयर रहेगा। आखिरी वाले मैच में फ्लॉप भी हुआ है तो इस वाले मैच में आपके लिए कैप और वीसी के लिए भी एक अच्छा प्लेयर रहेगा। पहले में फ्लॉप हुआ, दूसरे में चला, तीसरे में फ्लॉप हुआ, चौथे मैच एक बार फिर से चलने के पूरे चांस रहने वाले। सामने कोई भी टीम क्यों ना एफ खालिद बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों चीजें कर रहे हैं, जरूरी प्लेयर रहेगा। सेम वही टॉम नाइटिंगेल का भी है, बल्लेबाजी में तीसरे पे आ जाएगा, बॉल से ये भी दो ओवर पूरा करेगा। आखिरी मैच ये भी फ्लॉप हुआ, इस मैच ये भी चलते हुए नजर आ सकते हैं। कल के दूसरे मैच में ये भी काफी लंबा चला था। तो ये दोनों में से कोई एक ऐसा प्लेयर होगा जो कि आपको सौ प्लस पॉइंट्स दिलाने वाला है, जिसकी भी टीम ये मैच जीतने वाली है और जिसकी टीम ये मैच हारने वाली है वो हो सकता है कि फिफ्टी करीब पॉइंट्स दिला करके जाए। लेकिन दोनों प्लेयर इस मैच के लिए आपके लिए काफी अच्छे प्लेयर रहेंगे। आगे देखेंगे एक दो चेंजेस और मैं अपनी टीम में करूंगा। उससे पहले अगर आप मेरे टीम से पैसे लगाने का सोच रहे हो तो उसके लिए आपको हमारे Telegram Channel को ज्वाइन होना पड़ेगा, जहां पे ज्वाइन होना आपके लिए फ्री है, आसान है और एकदम जरूरी है। हमारे चैनल का लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स से पिन किया हुआ लिंक मिल जाएगा, जहां से आप फ्री में ज्वाइन हो पाओगे। ना मिले तो सीधे सीधे कमेंट सेक्शन बॉक्स से जाना, सबसे पहला आपको जो कमेंट पिन किया हुआ देखने को मिलेगा उसमें आपको लिंक मिल जाएगा, फ्री में ज्वाइन कर लेना। आगे वाले सारे मैचेस की अपनी फाइनल टीम आपको अपने चैनल को आपको फ्री में कवर करके दे दूंगा। सिक्सटी फोर थाउजेंड के करीब सब्सक्राइबर यानी कि लोग पहले से फ्री में ज्वाइन है, आप भी ज्वाइन हो जरा हमारे Telegram Channel के ऊपर। वहीं पे मैं अपनी फाइनल टीम आपको सारे टी के मैचेस की कोशिश करूंगा दे दूंगा। बी नियाज बल्लेबाजी में नंबर सिक्स पे आ रहा है और बॉलिंग से ज्यादातर मैच में इसको ओवर मिल नहीं रहा है। कई बार एक एक ओवर बॉलिंग मिल भी रहा है, यहाँ पे एक ओवर किया, यहाँ पर कुछ भी नहीं किया। यहाँ पे बल्लेबाजी में भी पहले मैच में रन बनाया हुआ है, बाकी बच्चों दोनों मैच में लगभग फ्लॉप ही हुआ है। इसकी बल्लेबाजी आने के चांस ना के बराबर है क्योंकि नंबर सिक्स पे आएगा। दस ओवर के मैच है, अगर शुरू के चार में से कोई एक भी प्लेयर चल गया ना तो शुरू के पांच ही प्लेयर पूरा गेम खत्म करके ले जाएंगे। एम स्टॉक्स को लेकर के चलूंगा, GSY की टीम ओर से कप्तानी कर रहा है, बल्लेबाजी में नंबर फोर पे आ रहा है, बॉल से भी आपको दो ओवर पूरा कर रहा है, एक अच्छा प्लेयर है। कभी भी आपको मेनली बॉलर है, बल्लेबाजी में ज्यादातर मैच में रन नहीं बना पा रहा है तो लेकर के चल जरूर रहा हूं क्योंकि कप्तानी कर रहा है। ए मार्तल मेनली बॉलर है, बल्लेबाजी में काफी नीचे आएगा, आठवें नंबर बॉल से आपको दो ओवर पूरा करेगा। अगर GSY की टीम पहले बॉल कर ये मार्तल को ले सकते हो अपनी एक या फिर दो टीम में बी नियाज और ए मार्तल में से किसी एक को आपका मन आप ले सकते हो। लेकिन अभी मेरा ये मन है कि मैं दोनों विकेट कीपर को लेकर के चलूं क्योंकि दोनों के दोनों बल्लेबाजी में ओपनर आ रहे हैं और दोनों एज अ विकेट कीपर खेल रहे हैं, यानी कि कैच रन आउट स्टंपिंग का एडवांटेज भी मिलने वाला है। बॉलिंग ऑप्शन में सबसे पहले दी हुपर, जो कि GSY की टीम का इस समय का सबसे अच्छा बॉलर है, विकेट टेकर बॉलर। मैंने आपको हमेशा से कहा ये इनकी टीम का सबसे अच्छा बॉलर है और कभी-कभी बल्लेबाजी में भी बैकअप दे करके जा सकते हैं। यहाँ पे एक ही ओवर किया क्योंकि मैच सामने वाली टीम चार ही ओवर में खत्म कर ले गई। जर्सी की टीम चार ही ओवर में इनको हरा दिया, वहां पे एक ही ओवर बॉल किया जहां पे एक विकेट भी मिल गया। उससे पहले भी दोनों मैच में कमाल की बॉल करके आया हुआ, एक बार फिर से मैं लेकर के चलने वाला हूँ। एस जकेल को एक ही ओवर मिल रहा है। खालिद अहमद जाइए एक ऐसा प्लेयर जो कि कभी भी आपको बल्लेबाजी में भी बैकअप दे करके जा सकता है आखिरी वाले मैच से कमाल की बॉलिंग करके आए हुए है, क्योंकि इसको आखिरी की ओर से बॉल करने का मौका मिला और सामने थोड़ी सी कमजोर टीम थी, बुल्गारिया जैसी टीम थी, वहां पे आखिरी की ओर से कमाल की बॉल करके दे दिया। एल बेचार्ड इतना कोई खास बॉलर है नहीं, बॉलिंग से शुरू कर में बॉलिंग करेगा, ओपन अटैक करेगा, पहला ओवर तीसरा ओवर, आखिरी वाले मैच में भी दो ओवर पूरा किया, लेकिन इस समय मैं लेकर के नहीं चल रहा हूं क्योंकि सामने सामने अली रजा बल्लेबाजी करने वाला है और वकास अली होगा भी तो मैक्सिमम एक ही विकेट गिरेगा, तो एक विकेट के लिए मैं लेकर के नहीं चल रहा हूं। अब यहाँ पे अदनान रजाक का भी रिकॉर्ड अच्छा है, कई बार इसको एक ओवर कई बार दो ओवर मिल रहा है। खालिद अहमदी को कई बार दो ओवर पूरा भी मिल जा रहा है, एल बिचार्द को दो ओवर पूरा मिल रहा है, जकील को ज्यादातर मैच में एक ही ओवर मिल रहा है, खालिद अहमद जाई को भी कई बार दो ओवर कई बार एक बार एक ओवर मिल रहा है। अगर मैं रिकॉर्ड की बात करूं तो यहाँ से खालिद अहमद जाई और अदनान रजाक जकी साथ तीनों का रिकॉर्ड अच्छा है, लेकिन इन तीनों का मिला करके आपको चार ओवर के करीब ही बॉल मिल रहा है, कई बार पांच ओवर भी मिल जाएगा, लेकिन किसी के भी ओवर कम किए जा सकते हैं क्योंकि आज का ये दूसरा दिन के दूसरा मैच है, यहाँ पे काफी ज्यादा एक्सपेरिमेंट किए जा सकते हैं। अभी के लिए मैं कैवीसी आपको कहूंगा, अगर बेल्जियम की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है तो अली रजा आपको कैप बना करके चलने की कोशिश करना है। अली रजा हो गया, टॉम नाइटिंगेल हो गया और एफ खालिद हो गया, ये तीनों प्लेयर आपके लिए कैप और वीसी के लिए सबसे सही ऑप्शन रहेंगे। अगर बेल्जियम की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है तभी आप अली रजा को कैप वीसी बनाना, वरना फिर यही दोनों प्लेयर आपके लिए काफी अच्छे प्लेयर रहने वाले हैं। अभी के लिए मैं तीन नाइटिंगेल को कैप और एफ खालिद को वीसी बना करके चल रहा हूं। ये एक हमारे एनालिसिस बेस की टीम है, फाइनल टीम जो भी होगी वो मैं आखिरी के पांच मिनट में स्क्रीनशॉट के जरिए अपने Telegram Channel को आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा। हमारे Telegram Channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स में पिन किया हुआ लिंक मिल जाएगा, जहां से आप फ्री में ज्वाइन हो पाओगे। उसके अलावा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, यूजफुल लगा, एक काम कर लेना, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, ताकि आगे वाली वीडियोस का आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए, सबसे पहले आपको वीडियोस मिल जाए टी टेन के मैच की आप आसानी से देख पाओ। और अगर मेरे टीम से खेलना चाह रहे हो तो फ्री में हमारे Telegram Channel को ज्वाइन हो जाना, सिक्सटी फोर थाउजेंड के लोग करीब ज्वाइन है, आप भी ज्वाइन जरूर हो जाना।